हेलो स्टूडेंट्स, मेरा नाम धीरज मोहन द्विवेदी एंड स्वागत है आपके फेवरेट चैनल Magnet Brains पर। Magnet Brains एक ऐसा चैनल जहां पर आपको मिलता है बिल्कुल फ्री ऑनलाइन एजुकेशन और वो भी एक क्वालिटी एजुकेशन। और मैं आपको बताना चाहता हूं कि Magnet Brains पर किंडरगार्टन से लेकर class 12 तक के सारे books and e books available हैं। उसको लेने के लिए आपको क्या करना है, सिंपल डिस्क्रिप्शन में आपको जाना है, वहां पर आपको एक फॉर्म मिलेगा, उस फॉर्म को आप फिलअप करें, फिर जो हमारी टीम है वो आपसे कॉन्टैक्ट करेंगी, है ना। तो ये जो बुक्स अवेलेबल है ये आपके लिए बहुत ही ज़्यादा बेनिफिशियल रहेगा, because ये जो बुक्स हैं वो डिफरेंट कैटेगरीज में अवेलेबल है। लाइक आपका एमसीक्यू बुक्स हो गए, सैम्पल पेपर बुक्स हो गए, ऐसे डिफरेंट सेगमेंट्स में आपको यहाँ पर बुक्स मिलेंगे। तो आप सिंपल फॉर्म फिलअप करें, बाकी टीम आपसे कॉन्टैक्ट करेंगी, है ना। चलें तो आज की वीडियो में हम शुरू करने वाले हैं आपके class 12 physics का जो चैप्टर है, chapter number 9, that is ray optics and optical instrument का एक बहुत ही ज्यादा, बहुत ही ज्यादा important topic, that is total internal reflection, है ना। ये वो टॉपिक है जहां से अच्छे क्वेश्चंस पूछे जाते हैं और अच्छे लेवल के क्वेश्चंस आते हैं, ठीक है। चलो, क्या होता है total internal reflection, ठीक है, आओ समझते हैं, ठीक है, ध्यान देना आप लोग, ठीक है। डेफिनेशन लिखा हुआ है, है ना। पहले मैं आपको यहां पर कुछ समझाता हूं, ठीक है, ध्यान देना। इधर देखो, आप ये बताओ, ये मान लो आपका इंटरफेस है बिटवीन टू मीडियम, है ना, ये आपका डेंसर मीडियम और ये आपका रेयरर मीडियम, ठीक है। अभी ध्यान देना, ये मान लो मैं यहां पर इंसिडेंट कराने वाला हूं रे ऑफ लाइट को, तो ये नॉर्मल होगा, ठीक है। अब देखो, रे ऑफ लाइट को ट्रैवल करा रहा हूं मैं डेंसर टू रेयरर, ठीक। टीआईआर तभी होता है जब रे ऑफ लाइट डेंसर से रेयरर में जाए, ठीक है। रेयरर से डेंसर में आएगा तो टीआईआर नहीं होगा, ठीक है। अभी बात करेंगे उसको लेके, है ना, ध्यान देना। आप बताओ, ये आपका लिया मैंने, ठीक है, इंसिडेंट रे, ये देखो, तो आप बताओ डेंसर टू रेयरर बेंडिंग होती है अवे फ्रॉम द नॉर्मल ना, ये मालूम है, ठीक है। यहां पर मान लो एंगल ये है आपका, सपोज करना आई, क्लियर, ठीक है। अब देखो यहीं पर मतलब सेम कहानी है। अब मैं क्या कर रहा हूं, एंगल ऑफ इंसिडेंस को और बढ़ा रहा हूं, ठीक। वही डेंसर और रेयरर, ये सारे एक्टिविटीज एक ही जगह होती हैं, लेकिन मैं आपको अलग से शो करके दिखा रहा हूं, ठीक है। अब देखो ध्यान से, ये आपका नॉर्मल, अब मैंने एंगल ऑफ इंसिडेंस को और बढ़ाया, ठीक है, और बढ़ाया मैंने दिस, हाँ है ना, ठीक है। अब देखो ध्यान से, यहां पर, यहां पर क्या हुआ, ये I dash मान लिया, तो रे ऑफ लाइट और बेंड हो गई ना आपकी अवे फ्रॉम द नॉर्मल, ठीक है। अब मैंने क्या किया, एंगल ऑफ इंसिडेंस और बढ़ाया, ठीक, तो वो और होगी अवे फ्रॉम द नॉर्मल, ठीक है। ये देखो ध्यान से, ये आपका डेंसर, ये आपका रेयरर, मैंने यहां पर और बढ़ा दिया, ठीक है, ये एंगल और बड़ा हो गया, आई डबल डैश, ये इससे भी ज्यादा है, ग्रेटर देन आई डैश। ठीक, अब देखो यहां पर ये वो एंगल ऑफ इंसिडेंस हुआ जिसमें आपका जो रिफ्रैक्टेड रे है वो नॉर्मल से अवे में वो अलोंग द सरफेस हो गया। ठीक, मतलब जैसे जैसे हम एंगल ऑफ इंसिडेंस बढ़ाते जाएंगे वो जो आपका रिफ्रैक्टेड रे है वो और ज्यादा नॉर्मल से दूर होता जाएगा और एक ऐसा एंगल ऑफ इंसिडेंस आएगा जिसमें आपका रिफ्रैक्टेड रे सरफेस के अलोंग हो जाएगा। मतलब एंगल ऑफ रिफ्रैक्शन कितना हो जाएगा, 90 डिग्री हो जाएगा। ठीक है, तो जिस एंगल ऑफ इंसिडेंस पे आपका रिफ्रैक्टेड रे सरफेस के अलोंग होगा, मतलब एंगल ऑफ रिफ्रैक्शन 90 डिग्री होगा, उस एंगल ऑफ इंसिडेंस को कहते हैं हम लोग क्रिटिकल एंगल। क्या कहते हैं इसको हम लोग? क्रिटिकल एंगल। हाँ या ना? ठीक है, मतलब critical angle is that angle of incidence at which refracted ray become parallel to surface. या ये कह ले हम लोग कि critical angle is that angle of incidence at which angle of refraction become 90 degree, मतलब सरफेस के अलोंग हो जाएगा आपका। ठीक, अब देखो, अब आप फिर भी नहीं माने, आपने क्या कर दिया, और ज्यादा कर दिया एंगल ऑफ इंसिडेंस, मतलब क्रिटिकल एंगल से भी आपने ज्यादा कर दिया। ठीक, तो अब देखो ध्यान से क्या होगा, यहां पर ये आपका डेंसर, ये आपका रेयरर। अब देखो आपने और ज्यादा कर दिया, मतलब ये वाला जो एंगल ऑफ इंसिडेंस है, ठीक है, वो आपका ट्रिपल डैश मान लेते हैं, ये आपका क्रिटिकल एंगल से भी ज्यादा है। तो यहां पर इंस्टेड ऑफ रिफ्रैक्शन के रिफ्लेक्शन देखने को आपको मिल जाएगा, है कि नहीं? मतलब अगर angle of incidence denser medium में क्रिटिकल एंगल से ज्यादा होता है तो इंस्टेड ऑफ रिफ्रैक्शन रिफ्लेक्शन हो जाता है। इसी फिनोमिना को कहते हैं हम लोग total internal reflection, है कि नहीं? ठीक है, तो यहां पर देखो, अब स्टेटमेंट पढ़ोगे तो समझ में आएगा आपको। When rays of light travel from denser medium to rarer medium with angle of incidence greater than critical angle, then instead of refraction reflection takes place. ठीक है, this phenomena is called as total internal reflection.
Is it clear? ठीक है, ये होता है आपका total internal reflection. ओके, अब मेरी बात को सुनो। अब आप बोलोगे कि सर हम कैसे मालूम करेंगे कि क्रिटिकल एंगल कितना होगा? ठीक है, तो मेरी बात को सुनो, हर डेंसर मीडियम के लिए क्रिटिकल एंगल की वैल्यू अलग-अलग होती है। भाई अगर हम बात करें कि डेंसर मीडियम में अगर मान लो वाटर है तो वाटर में क्रिटिकल एंगल की वैल्यू अलग-अलग होगी, मतलब अलग होगी। ग्लास की बात करें तो ग्लास में क्रिटिकल एंगल की वैल्यू अलग-अलग होगी, मतलब अलग होगी। मतलब मैं ये कहना चाह रहा हूं कि हर डेंसर मीडियम का क्रिटिकल एंगल अलग-अलग होता है। जैसे मैंने कहा, मान लो एग्जांपल लेता हूं मैं कि वाटर में बोलता है कि क्रिटिकल एंगल आपका 30 डिग्री है, इसका मतलब कि 30 डिग्री से ज्यादा एंगल पे अगर आप इंसिडेंट कराओगे तो रिफ्रैक्शन नहीं होगा, रिफ्लेक्शन हो जाएगा। तो आप इस भ्रम में मत रहो कि अगर आपका दो मीडियम है, ठीक है, और ट्रांसपेरेंट है तो वहां पर रे ऑफ लाइट आर पार जाएगी ही जाएगी, ऐसा जरूरी नहीं है। वो डिपेंड करता है कि आपका जो एंगल ऑफ इंसिडेंस है वो क्रिटिकल एंगल से कम होना चाहिए तो आर पार होगी, रिफ्रैक्शन होगा। नहीं तो अगर क्रिटिकल एंगल से ज्यादा होगा एंगल ऑफ इंसिडेंस तो आपका रिफ्रैक्शन की जगह क्या हो जाएगा, रेज वापस आ जाएंगी। हाँ है ना, ठीक है, ये होता है आपका सिंपल total internal reflection. ठीक है, अब मैं किसी भी पर्टिकुलर मीडियम का क्रिटिकल एंगल कैसे ढूंढते हैं, मतलब किसी भी मीडियम का क्रिटिकल एंगल कैसे फाइंड आउट करते हैं, उसके लिए मैं आपको एक एक्सप्रेशन बताऊंगा। ठीक है, तो पहले एक काम करें, इसका स्क्रीनशॉट ले लें, फिर मैं बताता हूं क्रिटिकल एंगल को लेके। चलो अब देखो ध्यान से क्रिटिकल एंगल कैसे निकाला जाता है। तो वैसे तो मैंने यहां पर लिख दिया है डेफिनेशन, आओ जरा डेफिनेशन पढ़ते हैं। Critical angle for the pair of media in contact as the angle of incidence in the denser medium. Critical angle हमेशा डेंसर मीडियम बनेगा क्योंकि टीआईआर तभी होता है जब डेंसर से रेयरर में जाती है रे, है कि नहीं? तो क्रिटिकल एंगल मतलब वो डेंसर में ही बनेगा। ठीक है, तो critical angle for the pair of media in contact as the angle of incidence in the denser medium corresponding to which angle of refraction in the rarer medium is 90 degree. मतलब क्रिटिकल एंगल वो एंगल है इंसिडेंस का इन द डेंसर मीडियम जिसमें जो एंगल ऑफ रिफ्रैक्शन है रेयरर मीडियम में वो 90 डिग्री हो। अभी बात की थी ना मैंने, ठीक है, कि एक ऐसा एंगल ऑफ इंसिडेंस जिसमें आपका रिफ्रैक्टेड रे सरफेस के अलोंग हो जाए, मतलब एंगल ऑफ रिफ्रैक्शन 90 डिग्री हो जाए, उस एंगल ऑफ इंसिडेंस को कहते हैं हम लोग क्या, क्रिटिकल एंगल।
है कि नहीं? तो सिंपल वही कहा कि it is that angle of incidence, ठीक है, in a denser medium at which the angle of refraction is 90 degree in the rarer medium, है कि नहीं? रेयरर मीडियम में ही 90 डिग्री बनती है ना यार, ठीक। चलो, तो ये होता है आपका क्रिटिकल एंगल। अब क्रिटिकल एंगल की वैल्यू निकालते कैसे हैं, सुनना ध्यान से, इधर देखो, ये आपका है इंटरफेस, ये आपका डेंसर, ये आपका रेयरर, क्लियर है? ठीक है। अब देखो ध्यान से आप लोग सुनो, मान लो ये है आपका एंगल ऑफ इंसिडेंस जिसकी वैल्यू क्रिटिकल एंगल के बराबर है, ठीक है। अब बताओ, जब angle of incidence critical angle के बराबर होगा तो रिफ्रैक्टेड रे सरफेस के अलोंग होगा, मतलब एंगल ऑफ रिफ्रैक्शन 90 डिग्री होगा ना, 90 डिग्री, बोलो हाँ है ना, ठीक। चलो अब देखो, मैं यहां पर लगा रहा हूं स्नेल्स लॉ, ठीक है, ध्यान देना, बाय स्नेल्स लॉ क्या होता है Snell's law? Simple, the ratio of sine of angle of incidence to sine of angle of refraction are always remain constant, that is refractive index, ठीक। तो आओ देखो, एंगल ऑफ इंसिडेंस कौन है? सी ना, और एंगल ऑफ रिफ्रैक्शन कितना है? 90 डिग्री ना। तो साइन आई, आई के जगह सी लिखेंगे अपॉन साइन आर, और आर के जगह हम 90 डिग्री लिखेंगे ना, इक्वल टू, अब बताओ किसका रिफ्रैक्टिव इंडेक्स लिखूंगा मैं? जिस मीडियम में लाइट जाती है, तो डेंसर से रेयरर की तरफ है, तो हम रेयरर का रिफ्रैक्टिव इंडेक्स लेंगे ना with respect to denser. Snell's law में ये मैंने डिस्कस किया हुआ है, है ना, लॉज ऑफ रिफ्रैक्शन में, कि जिस मीडियम में लाइट की एंट्री होती है उसका लेते हैं रिफ्रैक्टिव इंडेक्स। तो यहां पर रेयरर में एंट्री हुई है, तो refractive index of rarer with respect to what? Denser, ठीक। अब देखो ये हो गया आपका साइन सी वैसा का वैसा, साइन 90 तो होता है 1, तो लिखने का मतलब नहीं है। अच्छा, इसको क्या मैं लिख सकता हूं 1 upon refractive index of denser with respect to rarer ना यार। जनरली जो फॉर्मुलेज होते हैं ना उसमें रिफ्रैक्टिव इंडेक्स हमेशा डेंसर मीडियम का लिया जाता है with respect to rarer medium, है कि नहीं? ठीक है, तो इस फॉर्मूले से हम निकाल सकते हैं क्या, किसी भी मीडियम का critical angle. For example, for example सुनो, आप ये बताओ, अगर मान लो मैं बात करता हूं पानी और एयर का, ठीक है, कॉम्बिनेशन, ध्यान देना, इधर देखो, मान लो ये आपका वाटर है और ये एयर है, ठीक है। अब यहां पर क्रिटिकल एंगल की वैल्यू आपको निकालनी है, ठीक है। तो आप फॉर्मूले में आओ, तो देखो साइन सी equal to one upon refractive index of denser, denser में कौन है? Water, with respect to rarer कौन है? एयर। और विद रेस्पेक्ट टू में एयर या वैक्यूम हो तो उसे हम क्या बोलते हैं? एब्सोल्यूट बोलते हैं यार। तो बेसिकली ये क्या है? Refractive index of water absolute का, और वो होता है फोर बाय थ्री, ठीक। तो ये हो जाएगा थ्री बाय फोर ना उल्टा करने के बाद। तो आप बताओ सी की value sine inverse three by four होगा ना, तो क्रिटिकल एंगल की वैल्यू मिल जाएगी ना, इतना एंगल होगा। अब तुम बोलोगे सर डिग्री में कैसे निकालें? अब डिग्री में तो यार गेस करके निकालना पड़ेगा कि इसके आसपास आएगा, क्योंकि ये आपका कोई स्पेसिफिक वैल्यू नहीं है। तो थ्री बाई फोर कितना होता है मालूम? ये आपका होता है पॉइंट सेवन फाइव। तो पॉइंट सेवन फाइव में सी की वैल्यू मतलब डिग्री में कितना होगा? तो आप बताओ जरा, अगर देखते हैं साइन सिक्सटी तो होता है root three by two. Root three by two का मतलब one point seven three two upon two, तो one point seven three upon two मतलब पॉइंट एट समथिंग। तो साइन सिक्सटी पे होता है आपका पॉइंट एट समथिंग और ये है पॉइंट सेवन फाइव, मतलब सिक्सटी से कम होगा ना भाई। ये है आपका पॉइंट सेवन फाइव, ये है ना पॉइंट सेवन फाइव, ठीक है। तो पॉइंट सेवन फाइव आपका साइन सिक्सटी होता है one point seven three two upon two, मतलब पॉइंट एट समथिंग। तो साइन सिक्सटी पे पॉइंट एट होता है, इसका मतलब सिक्सटी से कम एंगल पे पॉइंट सेवन फाइव होगा ना यार। तो कुछ ऐसा पचास बावन डिग्री के आसपास कुछ आएगा आपका क्रिटिकल एंगल, है कि नहीं? ठीक है, तो यहां पर आप इनवर्स के टर्म्स में भी क्रिटिकल एंगल की वैल्यू निकाल सकते हो। ठीक है, तो किसी भी मीडियम का अगर आपको क्रिटिकल एंगल निकालना है तो you can use this simple formula. Is it clear? ठीक है, चलो, तो ये है आपका क्रिटिकल एंगल, है ना। इसका स्क्रीनशॉट ले, फिर हम बात करेंगे condition for total internal reflection. ठीक है, इसको स्क्रीनशॉट ले लें। चलो भाई, अब हम देखते हैं यहां पर कंडीशन। तो कंडीशन भाई दो होते हैं टीआईआर के। पहला कंडीशन तो ये कि रे ऑफ लाइट ट्रैवल करना चाहिए डेंसर टू रेयरर, तभी आपका total internal reflection होगा। मतलब रेयरर से अगर रे आएगी डेंसर की तरफ तो टीआईआर नहीं होता, वहां तो रिफ्रैक्शन होना ही होना है। ठीक है, तो पहला कंडीशन तो ये हो गया कि light should travel from a denser medium to rarer medium, पहला। ठीक है, दूसरा आपका एंगल ऑफ इंसिडेंस ज्यादा होना चाहिए ना क्रिटिकल एंगल से, तभी आपका टीआईआर होगा, है कि नहीं? तो यहां लिखो, लिखा हुआ है angle of incidence in denser medium should be greater than critical angle.
तो ही होगा आपका total internal reflection. ठीक है, तो यही दो चीजें हैं जो अपन बात कर रहे थे, वही मैंने दो कंडीशन आपको बताई। एग्जाम में आता है write the condition for TIR, तो ये दो कंडीशन है, दो शर्त है। ठीक है, चलो तो इसका जरा स्क्रीनशॉट ले लें आप लोग। चलें, तो यहां पर अपना ये जो टीआईआर टॉपिक है total internal reflection, वो खत्म होता है। इसके ऊपर क्वेश्चंस अच्छे बनते हैं। अब जब मैं आगे चल के एनसीईआरटी कराऊंगा ना, तो एनसीईआरटी में आपको कुछ अच्छे क्वेश्चंस दिखेंगे जिसमें बहुत दिमाग यूज होगा, वो टीआईआर पे बेस्ड होगा। ठीक है, तो बस यहां पर अपना ये टॉपिक ओवर होता है। तो ऐसे ही वीडियो को देखने के लिए आपको क्या करना है, सिंपल magnet brains डॉट कॉम पे जाएं या फिर जो Magnet Brains का यूट्यूब चैनल है वहां पर आप जाएं। वहां पर आपको ऐसे बहुत सारे कोर्सेस मिलेंगे जो कि बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट है। ऐसा बिल्कुल नहीं है कि आपने एक दो टॉपिक पढ़ लिया, ठीक है, तो फिर कोई कूपन लगाना पड़ रहा हो, पेमेंट करना पड़ रहा हो, ऐसा बिल्कुल नहीं है। यहाँ पर सारा कंटेंट बिल्कुल क्वालिटी कंटेंट आपके लिए बिल्कुल फ्री अवेलेबल है, है ना। तो बस अंत में यही कहूंगा कि अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो और अगर आपको इस वीडियो से कुछ सीखने को मिला हो तो आप इसको लाइक ज़रूर करें, और अगर आप चैनल में नए हो तो आप इसको जल्दी सब्सक्राइब करें ताकि कोई भी अपकमिंग वीडियो हो आपसे बिल्कुल मिस ना हो, और अपने दोस्तों के साथ इसको शेयर भी करें ताकि उनको भी इसका बेनिफिट मिल पाए। Thank you.